तो दिल थाम के बैठे ये वीडियो देखने के बाद सदमा लग सकता है। ये वीडियो में जो शेयर बताया जाएगा और बाहुबली आज जो है बिल्ली बनने वाला है, क्योंकि आप लोगों को जितना ज़्यादा निफ्टी फिफ्टी पे भरोसा है, हालांकि निफ्टी फिफ्टी के बारे में मैंने तो कई वीडियो बना रखे हैं निफ्टी फिफ्टी के अगेंस्ट में। ये एक चक्रव्यूह है जहाँ पर फंस जाओगे, पूरी जीवन नहीं निकल पाओगे। और ये जो वीडियो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, शायद ही आज तक आप लोगों ने ऐसा देखा होगा, शायद मैंने भी नहीं देखा था। एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि ये चमत्कार है, एक तरीके से हम बोल सकते हैं चमत्कार है। लगभग तीन महीने के अंदर आप लोगों को लगभग 450% का रिटर्न, भाई इतना बड़ा रिटर्न सोच लीजिए, इतना बड़ा रिटर्न। चलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, देते रहते हैं इतना। अगर मैं आपको बात करूं ईयर टिल डेट की, ईयर टिल डेट की वन ईयर भी नहीं हुआ कंपनी के 7471% मतलब कि 7500%, ओ माय गॉड, समझ रहे हो ना। इसलिए मैंने आप लोगों को बोला कि भाई थोड़ा दिल थाम के बैठो और आज हम स्टॉक नहीं नॉलेज लेंगे। एक बार नॉलेज मिल गया ना पूरी ज़िंदगी बन जाएगी, लेकिन एक बार आप पैसे के पीछे भाग गए ना तो पूरी ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। फ़र्क बस इतना ही है कि लगभग आप अगर मार्केट में दो मिनट का रिसर्च करते हो तो आपकी ज़िंदगी बन सकती है, और यही आप दो मिनट अगर मस्ती करते हो, इग्नोर करते हो तो पूरा पैसा भी डूब सकता है। मार्केट में करोड़पति अरबपति कुछ भी, मतलब पैसा कमाने के लिए आप लोगों को पैसे की ज़रूरत नहीं बनती। कभी भी आप लोगों ने देखा होगा पैसे से पैसा नहीं बनता। और हर बार मैं आपको बोलता हूँ कि भाई निफ्टी फिफ्टी से दूर रहो। दूर रहने का मतलब ये नहीं कि भाई सारा पैसा जो है निफ्टी फिफ्टी में डालना डालना है। मैंने कई वीडियो बना रखी हैं, उसमें मैंने सही से समझाया, वो आप देख लीजिएगा तो पता चल जाएगा। और हालांकि यहाँ पर देख लीजिए कंपनी का भी दस साल भी नहीं हुआ, अभी तो कहानी बाकी है। तो वीडियो स्टार्ट कर लेने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, Perfect व्यू ऑफ Market में जो है एक वीडियो अपलोड कर दिया गया है कि सेवन अक्टूबर को कुछ बड़ा होने वाला है और यहाँ पर अच्छे वाले स्टॉक बताए गए हैं। तो लगभग तीस मिनट पहले ये वीडियो अपलोड किया गया है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये भी उसी तरीके से उससे भी ज़्यादा यूज़फुल है। यहाँ पर पैसा बन सकता है और वहाँ पर पैसा बन चुका है। तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, डिस्क्रिप्शन में ऊपर में लिंक है। और देखिए मैं आपको यहाँ पर एक छोटा सा ही उम्मीद दिखाऊंगा, इसका 52 वीक हाई एंड लो, तो लगभग दो रुपये के आसपास ये कंपनी का 52 वीक लो है और 52 वीक हाई 200 रुपीज़ के आसपास है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई दो रुपये के शेयर में पैसा नहीं बनता। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई एक ही चीज़ को रिपीटेड बोलते हैं, टाइटन ने दो रुपये से दो हज़ार चला गया रिपीटेड, बजाज फाइनेंस पाँच रुपये से पाँच हज़ार बन गया। ये स्टॉक तो रिपीटेड नहीं है। हालांकि ये स्टॉक के बारे में मैंने एक बार और वीडियो बनाया है, मुझे सही से याद है, मुझे नाइन्टी परसेंट याद है कि मैंने वीडियो बनाया, लेकिन मुझे वीडियो ढूंढने में थोड़ा टाइम लगा, लेकिन अभी तक मुझे मिले नहीं, लेकिन मैं ढूंढने की कोशिश ज़रूर करूंगा। और ये कंपनी क्या करती है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो ये कंपनी क्या करती है, Transglobe Food is engage in the activity of trading in food grain. बहुत सारे ये टाइप के फ्रूट, वेजिटेबल और केचप बनाती है, टमाटो सॉस वगैरह बनाती है, ठीक है। ये कंपनी आप देख लीजिए क्या काम करती है, मैंने आपको बता दिया, केचप बनाती है, टमाटो सॉस बनाती है, वेजिटेबल, फ्रूट, ये सब चीज़ में ये कंपनी जो है इंगेज्ड है।
तो ये रहा यहाँ पर डेट है, आप लोगों को यहाँ देख लीजिए सिक्सटीन अक्टूबर। वॉल्यूम भी हंड्रेड परसेंट था, लगभग दो रुपये के आसपास ये शेयर था, देख लीजिए यहाँ पर। और उसके बाद कितनी तेज़ी से ये ऊपर गया है यहाँ पर देख सकते हैं। इसका मार्केट कैप काफ़ी छोटा है और इसका जो, इसका मार्केट कैप काफ़ी छोटा है और इसका जो फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू जो है इसका लगभग दस रुपये के आसपास है। मतलब दस रुपये के आसपास है, मतलब अगर ये स्प्लिट भी होता है या बोनस वगैरह दिया जाता है तो हो जाएगा, काम हो जाएगा इतने में। और वैसे भी अगर आप इसका पीई रेशियो देखना चाहते हो, प्राइस टू अर्निंग रेशियो अगर आप देखना चाहते हो तो ये भी लगभग नाइन पॉइंट नाइन ज़ीरो के आसपास है। अप्रॉक्सीमेटली आप बोल सकते हो कि दस के आसपास है इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो। तो कंपनी का नाम देखने के लिए बहुत ज़्यादा आप तरस रहे होंगे, तो यहाँ पर देख लीजिए Transglobe food, Transglobe food company का नाम है, दो सौ रुपये के आसपास अभी चल रही है। हालांकि आज के डेट में दो परसेंट का यहाँ पर अपर सर्किट लगा है। देखिए मैं बस आपको इतना ही बताना चाहता हूँ, स्टॉक आप कोई भी खरीदो, आप निफ्टी फिफ्टी खरीदोगे या दो रुपये के स्टॉक खरीदोगे, मैंने आप लोगों को कई बार बताया दोनों में वैल्यू कुछ नहीं होता है, दोनों का वैल्यू इक्वल है। जब तक आप स्टडी नहीं कर लेते हो, प्रॉपर तरीके से एनालाइज नहीं कर लेते हो, समझ रहे हो ना, तब तक ये स्टॉक आप लोग को एक भी रुपया का प्रॉफिट नहीं देने वाला। हालांकि ज़्यादातर ये जो स्टॉक है अपर सर्किट में चलता था, अपर सर्किट में इस वजह से चलता था क्योंकि बहुत छोटा स्टॉक था और ऊपर से अडानी ग्रीन भी तो है जो ज़्यादातर अपर सर्किट में ही चलता है। लेकिन इससे ये नहीं मालूम होता कि बाकी सारे जो स्टॉक है वो अपर सर्किट वाला सही नहीं है। अब देख लीजिए ये स्टॉक का मैं आपको ऑल टाइम चार्ट दिखाना चाहता हूँ। पहले तो ये कंपनी कितने रुपीज़ गए थे, तो वन थाउजेंड के आसपास ये था और इसका जो हाई था लगभग ये फाइव थाउजेंड के आसपास था। देख लीजिए फाइव थाउजेंड के आसपास, मतलब कितनी बड़ी बात है, फाइव थाउजेंड की कंपनी थी और आके कितने रुपीज़ में मिल रहा था, तो यहाँ वो चीज़ है जहाँ पर ये आप लोगों को लगभग दो रुपये के आसपास मिल रहा था, लगभग दो रुपये के आसपास मिल रहा था। और उसके बाद धीरे धीरे देख सकते हैं कितनी तेज़ी से ये कंपनी बढ़ते गई बढ़ते गई और लगभग टू टू हंड्रेड के आसपास है। तो मैं यही बोलता हूँ कि देखिए पेनी शेयर्स में पैसा लगाना इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने वो स्टॉक पे कितना ज़्यादा रिसर्च किया है। अब उसी तरीके से देख लीजिए हम बजाज बजाज फाइनेंस के बारे में बात करते हैं तो बजाज फाइनेंस आज के डेट में ये लार्ज कैप और बहुत बड़ी दिग्गज कंपनी बन चुकी है। लेकिन अगर देखेंगे तो बजाज फाइनेंस पहले भी छोटी कंपनी थी, लगभग फाइव रुपीज़ के आसपास ये स्टार्ट हुई थी, है कि नहीं? फाइव रुपीज़ के आसपास देख लीजिए, पहले तो कुछ ये रिटर्न भी नहीं देता था, पहले तो इसने जो है चार या पाँच साल इसने कुछ रिटर्न भी नहीं दिया था। यही जो चार और पाँच साल हैं, यही जो फोर और फाइव ईयर्स हैं, आप लोगों का पेशेंस चेक होता है, समझ रहे हैं ना। पहले याद है, अगर आप टीवी अभी भी देखोगे तो टीवी में बताया जाता है बहुत सारे जो बहुत बड़े बड़े जो ये होते हैं सेंट होते हैं, जो साधु लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, एक पाँव पे खड़े होकर तपस्या करते हैं, लगभग पाँच साल दस साल बीस बीस साल तक करते हैं, तब जाके रियल में भगवान उनके पास आते हैं, है कि नहीं। तो ये क्या होता है, तपस्या। तो जिन्होंने लगभग यहाँ पर पाँच दस साल तपस्या किया बजाज फाइनेंस में, तब जाके उनको प्रॉफिट मिला। इसी तपस्या को हम लोग बोलते हैं पेशेंस। जब तक आपके पास पेशेंस नहीं है, पैसा नहीं बना पाओगे। सोच लीजिए जिन्होंने वो दो रुपये का शेयर खरीदा होगा, हालांकि कंपनी का हालत अभी भी सही नहीं है तरीके से, लेकिन हो सकता है इंटरनल न्यूज़ में कंपनी का हालत सही होगा। तो मैं बस यही बताना चाहता हूँ कि पेशेंस एक ऐसी चीज़ है ना कि आपको कहीं भी लेके जा सकता है, या तो स्टॉक मार्केट में हो या तो आप कहीं भी अगर रियल लाइफ में भी अगर रहते हो कहीं पर भी, तो आप लोग को वहाँ पर पेशेंस रखना ही पड़ेगा।
और एक बेस्ट एग्जांपल देता हूँ। अब देखिए ये जो Transglobe limited food limited है जो भी है, तो ये अभी टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास चला। हालांकि ये दो रुपये का इसका फिफ्टी टू वीक लो है, करेक्ट, याद रखिएगा इसका दो रुपये का फिफ्टी टू वीक लो है। अभी कितना चला, लगभग टू हंड्रेड के आसपास चला। अब बहुत सारे लोग ये बोलना स्टार्ट करेंगे भाई ये स्टॉक बहुत हाई में चल रहा है, मत खरीदना, बहुत हाई में चल रहा है, मोबाइल के स्क्रीन से बाहर जा रहा है, मत खरीदना, नहीं तो कल को कल को क्या होगा कि पोर्टफोलियो में से भी भाग जाएगा, पता नहीं चलेगा ऐसा। अब देखिए यहाँ पर लुपिन, जिसका नाम है लुपिन फार्मा सेक्टर की दिग्गज कंपनी, राकेश झुनझुनवाला के पास है ये स्टॉक। अगर आप देखोगे तो ये कंपनी भी लगभग दो रुपये के आसपास से स्टार्ट हुई थी, दो रुपये के आसपास से स्टार्ट हुई थी। और जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं ट्रांसग्लोब लिमिटेड, वो भी लगभग दो रुपये के आसपास से स्टार्ट हुआ था। और अभी कितने में चल रहा है ट्रांसग्लोब लिमिटेड, तो वो लगभग टू हंड्रेड के आसपास चल रहा है। और ये जो इतनी छोटी सी लुपिन नाम की कंपनी है, पहले हालत इस कंपनी की भी सही नहीं थी। देखिए कंपटीशन होता है, उसका बाद से प्रिपरेशन भी होता है। अब उसके बाद देख लीजिए ये दो रुपये के शेयर जो अभी दिख रहा है आप लोगों को थाउजेंड रुपीज़ पे, थाउजेंड रुपीज़ पे। और हालांकि ये देखिएगा ये जो टू थाउजेंड है ये टू थाउजेंड तक गई थी। तो भाई ये सब्जी मंडी नहीं है, ये शेयर मार्केट है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, कुछ भी हो सकता है। जब आपको बिलीव नहीं होगा, एक इंसान लगभग, एक किसान का बेटा लगभग टेन थाउजेंड रुपीज़ लाया था और सिक्स हंड्रेड सिक्सटी एट करोड़ लेके गया था अपने घर, लगभग ट्वेंटी या ट्वेंटी टू ईयर्स में, लगभग ट्वेंटी या ट्वेंटी टू ईयर्स में लगभग उसने जो है टेन थाउजेंड रुपये इसमें इन्वेस्ट किया था और six hundred sixty eight crore rupees अपने घर लेके गया था। तो ये कौन सी बड़ी बात है, समझ रहे हो ना। तो उसी तरीके से कभी भी किसी को हम जज नहीं कर सकते। जब ये दो रुपये का शेयर दो हज़ार बन सकता है तो वो जो दो रुपये का शेयर है अभी तो दो सौ रुपये है, दो सौ रुपये है, कल को कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको खरीदना है भाई, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको नहीं खरीदना है, मैं कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, ये आपके ऊपर डिपेंड है भाई। पैसा आपका है ना तो मर्जी भी आपका होगा, अपने पैसे के मालिक आप खुद हो। लेकिन हम क्या सोचते हैं, हम तो बस पैसा देखते हैं भाई और कुछ नहीं देखते। क्या देखते हैं, किसी भी चीज़ में पैसा देखते हैं, लेकिन कोई ये नहीं सोचता है कि भाई पैसे से पैसा नहीं आता, वैल्यू से पैसा आता है। आप देखोगे एक कंपनी है, एक कंपनी में दो लोग काम करते हैं, दो लोग, एक का जो पेमेंट है, एक का जो सैलरी है वो टेन थाउजेंड है, दूसरे का जो सैलरी है लगभग फाइव लाख रुपीज़ है। एक ही कंपनी में दोनों वर्कर काम करते हैं। क्या कंपनी नाइंसाफ़ी कर रही है ना, तो सैलरी देने वाला नाइंसाफ़ी कर रहा नहीं कि कौन, कौन ऐसा इंसान है जो नाइंसाफ़ी कर रहा है भाई, एक को टेन थाउजेंड दे रहा है, एक को पाँच लाख रुपये दे रहा है, कौन ऐसा इंसान है? कोई भी ऐसा इंसान नहीं दे रहा भाई। तुम्हारी जितनी कैपेसिटी है, तुम जितनी काम कर रहे हो ना, उतना ही तुमको कंपनी पैसा देगा, और जिसका जितना वैल्यू है उसी तरीके से। अब हम देखते हैं ये जो दो, ये जो दो रुपये की कंपनी है ये लगभग नाइनटीन नाइनटी नाइन की बात हो रही है, तो यहाँ पर देखोगे तो ये टू थाउजेंड फिफ्टीन है, ये देखिए टू थाउजेंड फोर्टीन है, टू थाउजेंड फिफ्टीन, तो पंद्रह या सोलह साल में ये कंपनी ने जो है सब लोगों को लखपति अरबपति बनाया था, समझ रहे हो ना, सोलह साल में। तो आप खुद से पूछिए, क्या आप दस साल रुक सकते हो? क्या आप मार्केट में आए हो तो लगभग कम से कम पाँच साल रुक सकते हो? अगर पाँच साल नहीं रुक सकते तो वॉरेन बफेट ने तो ये भी बोला है, अगर आप किसी कंपनी को खरीदने के बाद अगर आप पंद्रह साल नहीं रुक सकते तो आप पंद्रह मिनट भी मत रुकिए। वो डायलॉग भी मैंने आप लोग को दिखाया था। अगर आप पंद्रह मिनट, अगर आप पंद्रह साल नहीं रुक सकते किसी कंपनी को खरीदने के बाद तो आप पंद्रह मिनट भी मत रहिए मार्केट में। ऐसे वॉरेन बफेट ने बोला था, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये आपकी मर्जी है, आप दो मिनट में बेचिए या दस मिनट में। तो मार्केट में पैसा पेशेंस से बनता है, पैसे से नहीं।
अभी देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, प्रमोटर्स के पास यहाँ बहुत कम हिस्सेदारी है, लगभग 14% के आसपास हिस्सेदारी है। प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी घटा ली है। ये इस वजह से प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी घटाई है क्योंकि फाइव थाउजेंड रुपीज़ का शेयर अगर वो दो रुपये पे आ जाएगा तो सोच सकते हैं कितना ज़्यादा नुकसान होता है, है कि नहीं है। तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का शेयर दो रुपये पे आ जाता तो कितना नुकसान होता है। इस वजह से जो है प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी घटा ली है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ इस कंपनी का जो बैलेंस शीट है वो सही नहीं है, कैश फ्लो जो है वो भी सही नहीं है। ये देखिए जो जो यहाँ का डिसएडवांटेज है वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कंपनी के बारे में। और कंपनी के पास रिजर्व भी नहीं है, ना ही रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि कंपनी काफ़ी ज़्यादा नुकसान में है। पहले ये सोच सकते हो फाइव थाउजेंड की कंपनी में बार बार बोल रहा हूँ, फाइव थाउजेंड की कंपनी अगर दो रुपये पे आ जाती है तो मतलब पैसा बिल्कुल खत्म हो जाता है। लेकिन जिसने जो है लास्ट टाइम खरीदा उसके बाद जो गजब का रिटर्न मिला, अब पता नहीं है कुछ भी हो सकता है भाई, फाइव थाउजेंड की कंपनी है, कम से कम अगर थाउजेंड रुपीज़ भी चला गया तो आपको मतलब पंद्रह बीस हज़ार के आसपास जो है रिटर्न देते हुए नजर आएगा। वहाँ जो मैंने आपको दिखाया वहाँ पर आप लोग को देखते हुए नजर आ जाएगा। बाकी मैं आपको इतना ही बोलूँगा, कोई भी स्टॉक अच्छा और ख़राब नहीं होता, ये आपके ऊपर डिपेंड पड़ता है कि आप कैसे उसको स्टडी करते हो, आप कैसे उसको जज करते हो, तब जाके आपको पैसा मिलता है। और अगर आप मेरी बात मानना चाहते हो, अगर आप मुझसे पूछना चाहते हो मार्केट में कैसे काम का होना चाहिए जब से मुना-, मुनाफा होगा, मैं खुद बोलता हूँ मुझे एक रुपये का नुकसान नहीं हुआ आज तक, मुझे एक रुपये का नुकसान नहीं हुआ। पता है क्यों? मैं खरीद के भूल जाता हूँ, खरीद के छोड़ देता हूँ। लगभग तो कभी कुछ मेरे ऐसे कस्टमर हैं वो बताते हैं भाई ये शेयर का प्राइस वहाँ तक चला गया, मैं खुद देखता हूँ। और ये कोई शौकिंग वाली बात नहीं है, शेयर मार्केट में कुछ भी हो सकता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास पाँच करोड़ है या दस करोड़ है और आप शेयर मार्केट में आना चाहते हो और आपके पास पेशेंस नहीं है, तो मैं आपको बोलूँगा आप रिटर्न चले जाओ। भले ही आप, आप अमीर बाप के बेटे हो या कुछ भी हो, या आप अमीर हो, कुछ भी हो, रईस हो, कुछ भी, शेयर मार्केट आपके लिए नहीं है क्योंकि आपके पास पेशेंस नहीं है। आप ये पैसा कृपया करके कहीं और लगा दीजिए। लेकिन अगर आपके पास केवल टेन थाउजेंड रुपीज़ है और आपके पास पेशेंस रखने की हिम्मत है तो आप शेयर मार्केट में एंट्री ले सकते हैं और कुछ भी कर सकते हैं। फिफ्टी थाउजेंड तो यार आपकी ज़िंदगी बना सकती है, लाइफ बना सकती है, लेकिन पेशेंस साथ में होना चाहिए। अपने आप से पूछिए, क्या आप, आपके पास पेशेंस है? पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल आप रुक सकते हो तो ही पैसा बनेगा। नहीं रुक सकते हैं तो आप भले ही आप यहाँ पर पाँच मिलियन लेके आ जाओ या पाँच अरब लेके आ जाओ या पचास अरब लेके आ जाओ या पचास कुछ भी लेके आ जाओ, या कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मार्केट आप कितना भी पैसा लेकर आओगे ना, पूरा जितना है आपके पास पूरा प्रॉपर्टी को अगर सेल कर दोगे ना तो मार्केट बोलेगा भाई मेरे लिए वो वन परसेंट के बराबर भी नहीं है, क्योंकि मार्केट बहुत बड़ा है। आप जितना पैसा डालोगे उतना सब वो कैप्चर कर लेगा। इस वजह से पेशेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप चाहे वन रुपीज़ का शेयर खरीदे या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव पैसे का शेयर खरीदे या पाँच हज़ार का शेयर खरीदे या पाँच लाख का खरीदे, फ़र्क कुछ भी नहीं है। ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैं बार बार यही चीज़ बोल रहा हूँ, बार बार इसलिए बोल रहा हूँ, अब तो समझ जाओ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। बाकी आपकी मर्जी, आप देख सकते हैं क्या सही है क्या गलत है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो एंजल में आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो।
यहाँ पर आप लोग को जो है फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन करके दिया जाएगा। देखिए अगर आपको फ्री में डीमेट अकाउंट दिया जा रहा है, सही है, डीमेट अकाउंट के साथ साथ आप लोग को नॉलेज भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे भी एंजल, जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों से सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है, ये एंजल के पास खुद का ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना, बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future option, short term, long term investment, ये सब आपको वहाँ पर बताए जाते हैं। डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में वो लोग आपको ऐड करेंगे। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो ईजिली।